Hi everyone, welcome back to First Investment and my name is shivansh bhasin. So आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कल कौन सी मार्केट पे हम लोग किस तरीके से ट्रेड ले सकते हैं, कौन से स्टॉक्स है जो हम लोगों को अच्छा प्रॉफिट कमा के दे सकते हैं, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी पे किस तरीके से हमें अप्रोच करके चलना है। कल की वीडियो अगर आप लोगों ने देखी होगी तो मैंने आपको बताया था कि मार्केट एक डाउन ट्रेंड की तरफ है और मार्केट नीचे जा सकती है। मैंने सारे पर्सपेक्टिव आपको, टेक्निकल्स, आपको ऑप्शन डाटा, ओपन इंटरेस्ट, सारी चीज़ें के साथ एक्सप्लेन कर रहा था कि मार्केट हमें एक डाउन साइड दिख रही है और हम लोगों ने और हमारे मेंबर्स ने एक शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करी हुई है। और उसके साथ हम लोगों ने दोपहर को 3 बजे जब मार्केट क्लोज होने वाली थी तो हम लोगों ने एक हेजिंग के साथ एक कॉल ऑप्शन भी बाय करा हुआ है। सो आप लोग देख सकते हैं मार्केट ने आज किस तरीके से परफॉर्म करा, ऊपर खुली, ऊपर सस्टेन करी, बट इन the and वो जो हमारा हमने जो हेजिंग कर रखी थी उस पर हम लोग 30 रुपीज़ का लॉस लेकर निकले क्योंकि हमें उसे एग्जिट नहीं करना था, वो हमारा एक मेंटेन स्टॉप लॉस था। बट जो हम लोगों ने सेलिंग करी हुई थी, हमने कॉल ऑप्शन सेल करा था, हम लोगों ने एक पुट ऑप्शन बाय करा हुआ था, उन दोनों में हम लोगों ने एक हेवी हेफ्टी प्रॉफिट अर्न करा जो मैंने आप लोगों को अपने टेलीग्राम चैनल पे बताया भी था। सो मार्केट अभी भी मुझे डाउन ट्रेंड दिख रही है, I am still holding. मेरे पास आखिरी 2 लॉट बचे हुए हैं जो मैंने होल्ड करे हुए हैं और मैं उसे होल्ड करा हुआ हूँ। अब जब तक मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं होता तब तक मैं उसे होल्ड कर रहा हूँ। और मैं सोच रहा हूँ कि अगर कल मार्केट एक छोटा सा गैप अप खुलती है या मार्केट हल्का सा एक बाउंस ऊपर की तरफ देती है तो मैं सजेस्ट करूं कि मार्केट को शॉर्ट करने के लिए ही प्रेफर करा जाए, क्योंकि मुझे जो लग रहा है कि ये एक्सपायरी डाउन ट्रेंड की तरफ हो सकती है। मैं और फर्दर एक्सप्लेन करूंगा आप लोगों को इस वीडियो के अंदर डिटेल में कि ऑप्शन सब क्या बता रहे हैं, क्योंकि पूरा डायनामिक चेंज हो गया जो मैंने आप लोगों को कल बताया था। टेक्निकल्स क्या बता रहे हैं सारी चीजों के साथ एक्सप्लेन करूंगा। अब एक्चुअल में स्टॉक्स पे करना क्या, क्योंकि स्विंग ट्रेड्स है, मैं आप लोगों को शॉर्ट के लिए कह रहा हूं मार्केट के लिए, बट मैं आपको स्विंग ट्रेड सजेस्ट कर रहा हूं। किस तरीके से अप्रोच करना है, क्या करना है, वो सारी चीजें बताई जाएंगी इस वीडियो के अंदर। सो वीडियो पूरी देखने से पहले पहले आप वीडियो को पॉज करिए, लाइक करिए अगर आप लोगों को हमारे वीडियो का कंसेप्ट पसंद आता है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। और चलते हैं वीडियो पे और मैं मिलता हूं आप लोगों से वीडियो के अंदर। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं हम लोग अपने trading सेटअप की तरफ आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक है गैब्रियल इंडिया। हम ये वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को सिर्फ 2 से 3 स्टॉक्स ही रिप्रेजेंट करूंगा। क्या रीजन है इसका, क्या लॉजिक है, तो आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि I am a swing trader. मैं आप लोगों को पूरा फोकस कर रहा हूं एक स्विंग ट्रेडर बनाने के लिए, क्योंकि मैं इंट्राडे नहीं करता। तो आप लोगों के माइंड में एक चीज बात आ रही होगी रेगुलर बेसिस पे कि सर अगर आप बार बार कह रहे हो कि मार्केट फॉल कर सकता है तो आप ये स्विंग ट्रेड क्यों सजेस्ट कर रहे हो? स्विंग ट्रेड तो बाय के लिए होता है, सेल के लिए नहीं होता, तो आप क्यों सजेस्ट कर रहे हो? जैसा कि आपको मैंने अभी ऑलरेडी बताया कि मैं एक स्विंग ट्रेडर हूं, अब मेरे को तो अपने स्विंग ट्रेड्स चाहिए चाहे मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए। तो मैंने अपने लिए एक फॉर्मूला ऑलरेडी डिसाइड करा हुआ है। वो फॉर्मूला क्या है कि मैं चेक करता हूं कि एक साल से ऐसा कौन सा स्टॉक है जो continuously higher highs and higher lows form कर रहा है और वहां पर वो अपने एग्जैक्ट टॉप पे हो।
एग्जैक्ट टॉप पे इन the sense जब वो higher high and higher low form कर रहा है तो जो करंट डेट हो वो अपने एग्जैक्ट टॉप पे हो या टॉप के बिल्कुल आसपास हो। तो वहां पे मैं उन स्टॉक्स को इसलिए फाइंड करता हूं और उन नाम को इसलिए फाइंड करता हूं कि अगर बाय चांस मार्केट नीचे गिरती है तो उन स्टॉक्स पे ज्यादा इंपैक्ट ना हो। फॉर एग्जाम्पल एक मिनट का टाइम लूंगा, आपके लिए बहुत नॉलेजेबल ये कंसेप्ट होने वाला है। हम अगर बात करते हैं कि मार्केट फॉल कर रही है तो हम जनरली किसकी बात करते हैं? हम बात करते हैं निफ्टी की, हम बात करते हैं बैंक निफ्टी की। निफ्टी की हम बात करते हैं बैंक निफ्टी 50 की एंड ऑब्वियसली बैंक निफ्टी की। तो अगर आप लोग अगर देख रहे होंगे तो मैं जनरली बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे रिकमेंड करता हूं जो इन पे होते ही नहीं है, जो निफ्टी 50 या निफ्टी 100 में भी लिस्ट नहीं होते और बैंक निफ्टी में भी लिस्ट नहीं होते हैं। मैं बहुत जनरली स्टॉक्स ऐसे रिकमेंड करता हूं, या तो आप लोगों ने नाम भी नहीं सुने होते हैं। क्या लॉजिक होता है कि अगर मार्केट साइडवेज जाए, अप ट्रेंड जाए, डाउन ट्रेंड जाए, ये स्टॉक्स मार्केट के अकॉर्डिंगली वर्क नहीं करेंगे, ये अपने टेक्निकल्स को देखकर वर्क करते हैं। LG Bros limited, ऐसे कितने स्टॉक्स मैंने आप लोगों को बताया है जिन लोगों ने इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस दी है। ये ऐसे ही स्टॉक्स मैं आप लोगों के सामने आज प्रेजेंट करने वाला हूं कि जिससे आपको फायदा हो, टारगेट हमारे मतलब स्टॉप लॉसेस हमारे कम हो, रीच हमारे टारगेट की रीच ज्यादा हो, with strict stop loss and a target. अगर आप होल्ड करते हैं स्टॉप टारगेट्स शेयर्स को तो आपको रिजल्ट अच्छा मिल सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से सबसे पहले वीकली टाइम फ्रेम, फिर डेली टाइम फ्रेम पे हम लोग आएंगे और इस तरीके से पूरा ऐसे सर्कल करेंगे। ठीक है, तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक है हमारा गैब्रियल इंडिया। गैब्रियल इंडिया पे आप लोगों को देख सकते हैं मैंने वीकली टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है आप लोगों के लिए। यहां पर आप लोगों को क्लियरली दिख रहा है एक ब्लैक कलर की लाइन आपको शो कर रही है। ये मैंने क्यों ड्रॉ करी है इसका रीजन मैं बता देता हूं। यहां देख सकते हैं अराउंड 20 मई 2019 को इस पे एक ब्रेकडाउन आया था और उसके बाद एक शार्प फॉल हमें देखने को मिली थी इस स्टॉक के अंदर। उसके बाद से ये बहुत टाइम तक कोशिश करते रहा कि इसके ऊपर क्लोजिंग देने में कामयाब हो जाए जिस लेवल का ब्रेकडाउन दिया था, बट एक्चुअल में ये कभी कर नहीं पाया। आज के trading सेशन के अंदर विद the huge volumes हम लोगों ने देखा कि इसने एक ब्रेकआउट भी दिया और उसके ऊपर क्लोजिंग भी करी, मार्केट जनरली नीचे थी। अब यहां पर मैं एक वॉल्यूम्स का यूज करना चाहूंगा, अभी वीकली टाइम फ्रेम की बात कर रहा हूं। यहां पर इसने फर्स्ट और सेकंड टाइम कोशिश करी थी ऊपर जाने की, बट अगर आप वॉल्यूम्स देखेंगे तो वॉल्यूम्स साथ नहीं दे रहे थे और इवेंचुअली एक बहुत तेजी का शार्प फॉल हमें देखने को मिला। बट जब से वो फॉल से रिकवर कर रहा है, जब से वो फॉल से रिकवर कर रहा है, आप देख रहे हैं वॉल्यूम्स कंटिन्यूसली पास्ट वीक से इंक्रीज कर रहे हैं और बहुत ज्यादा इंक्रीज कर रहे हैं। और आज के trading सेशन पे इसने एक ब्रेकआउट भी दिया है। ठीक है, अब इस ब्रेकआउट को फर्दर एनालिसिस और स्टडी करने के लिए let's move to our daily time frame.
सो मैंने डेली चार्ट आपके सामने ओपन कर दिया है, यहाँ पर आपको क्लियरली और आराम से समझ में आएगा। सो मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ चार्ट्स आपके लिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दो ब्लू कलर की लाइंस शो कर रही है एंड एग्जैक्टली स्टॉक उसी के रेंज के अंदर बहुत टाइम से काम कर रहा है और उसी के अंदर स्टेबल था। अब हुआ क्या, आज के trading सेशन के अंदर एक बहुत बड़ी कैंडल बनी, एक बियरिश बुलिश कैंडल बनी एंड उसके ऊपर जाके इसने क्लोजिंग दिया। दूसरी चीज यहां पर आप देख सकते हैं एक inverse head and shoulder pattern आपको देखने को मिल रहा है जिसका एक ब्रेकआउट होते हुए देखने को मिल रहा है। थर्ड चीज, आप वॉल्यूम्स देख रहे हैं, आज के trading सेशन के अंदर वॉल्यूम्स किस तेजी से राइज कर रहे हैं। सो हम लोगों को तीन इंडिकेशन पता चल रहा है कि इस लेवल से एक ब्रेकआउट हुआ है, एग्जैक्ट सेम लेवल से एक ब्रेकआउट हुआ है। और फोर्थ पॉइंट क्या था, हम लोगों ने वीकली चार्ट्स पे देखा था कि 2019 को ब्रेकडाउन आया था और आज के trading सेशन के अंदर उसके ऊपर क्लोजिंग देने में ये कामयाब रहा। तो I think सारे पॉइंट्स इंडिकेट कर रहे हैं कि इस स्टॉक के अंदर हम लोग एक बाइंग लेकर चल सकते हैं। अब बात करते हैं रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो की। मैं मान के चल रहा हूं कि ज्यादा मार्केट अभी बियरिश मुझे लग रहा है कि शायद जा सकती है, तो हम लोगों को heavy risk to reward ratio तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए कि 1:3 1:5, ठीक है। हम लोगों को चाहिए एक सिंपल रिटर्न, देखिए कम रिस्क हो और उसके बाद हम लोग जल्दी से लेकर एग्जिट करें और कोई और स्टॉक के अंदर एंटर करें, ठीक है। तो इसके लिए मैंने 1:2 का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो रखा हुआ है। आप देख सकते हैं एग्जैक्ट इस लेवल पे बाइंग करेंगे। This is our 1:2 risk reward ratio, ठीक है। ये जो हमारी स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी है, स्ट्रॉन्ग कैंडल के नीचे ये मुझे नहीं लगता क्लोजिंग देगा, ठीक है। सो आप लोगों को इसी करंट लेवल पे, the current level is around 138 rupees, आप लोग यहां पर बाय कर सकते हैं। 10 रुपए का स्टॉप लॉस है एंड 20 रुपए का टारगेट है, ठीक है। तो अराउंड 155 टू 160 रुपीज के इन बिटवीन टारगेट है, स्टॉप लॉस आपका 128 रुपीज का रहेगा, ठीक है। इसके थ्रू आप आराम से trading कर सकते हैं। अगर आपको बाय चांस डिप पे भी कल दिख जाता है तो आप लोगों के लिए ये जो स्टॉक है और जो आपका स्टॉप लॉस है वो और कम हो जाएगा, टारगेट्स की रीच आपकी और बढ़ जाएगी। बट अगर कल एक गैप अप खुलने को मिलता है तो थोड़ा सा कॉशियस रहेगा, ठीक है। Let's move to our second stock. So हमारा सेकंड स्टॉक है दीपक फर्टिलाइजर्स। दीपक फर्टिलाइजर्स पे आप कंटिन्यूसली आप खुद देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट 40 रुपए का शेयर 400 रुपए तक पहुंच चुका है within a couple of years. So आप अगर इस स्टॉक को देखेंगे तो लास्ट इसका जो एक हाई था वो अराउंड अक्टूबर 2017 को था और जो उसका लाइफ टाइम हाई है, अभी कुछ टाइम पहले ही की बात है कि ये अपने लाइफ टाइम हाई तक पहुंचने ही वाला था, 2-3 रुपए से रह गया, उसके बाद ये स्टॉक नीचे आ गया। अब क्या हुआ, अब ये ट्रेंड लाइन देख रहे हैं तो यहां पर इसने एक राउंडिंग बॉटम का एक पैटर्न फॉर्म करा है, क्लियर एक परफेक्ट राउंडिंग बॉटम है। राउंडिंग बॉटम पे क्या होता है, जब एग्जैक्ट अपने टॉप पे अपने प्रीवियस स्विंग हाई पे स्टॉक आ जाता है तो उसका ब्रेकआउट उसी टाइम नहीं देता, उस लेवल तक आता है, उसी लेवल पे कंसोलिडेट करता है, कंसोलिडेट करने के बाद एक फ्रेश ब्रेकआउट देता है। क्योंकि अगर ये कंटिन्यूसली यहां से ऊपर जाते रहा और एक ब्रेकआउट्स में ब्रेकआउट देता रहा, हम लोगों को एक परफेक्ट एंट्री और एक परफेक्ट स्टॉप लॉस और एक एंट्री पॉइंट नहीं मिल पाएगा, ठीक है।
तो हम लोग यहाँ पर आप देख रहे हैं इसने इस पॉइंट को टेस्ट करा, अराउंड जून में टेस्ट करा था और एक या डेढ़ महीने बाद आप लोग देख रहे हो कि इसने जाके अब कंसोलिडेट करना स्टार्ट करा और इवेंचुअली अपने ब्रेकआउट की तरफ तैयार हो रहा है। सो वीकली चार्ट्स पे हमें पता चला है एक परफेक्टली तरीके का एक राउंडिंग बॉटम बन रहा है। हायर चांसेस हैं ये स्टॉक ब्रेकआउट दे सकता है। क्यों ब्रेकआउट देने के हायर चांसेस है? क्योंकि स्टॉक बुलिश मूवमेंट पे है। मार्केट ने इस बिटवीन जब से ऊपर बढ़ना स्टार्ट करे, इन बिटवीन मार्केट ने बहुत डाउन साइड वाले फेजेस देखे हैं। फेज देखने के बाद भी स्टॉक नीचे नहीं गिरा ज्यादा और उसके बाद रिकवर होते रहा होते रहा और बहुत ऊपर तक गया। I think अभी अगर ये सस्टेन कर रहा है, it's a very good और right opportunity to buy this stock. Let's move to our daily time frame. So जैसे कि आप यहां देख सकते हैं मैंने डेली टाइम फ्रेम ओपन कर दिया। क्लियरली आपको यहां पर एक स्ट्रक्चर समझ में आ रहा होगा कि ये स्टॉक ने डेली टाइम फ्रेम के अंदर एक बुलिश पेनेंट पैटर्न फॉर्म कर रहा है। अभी ब्रेकआउट नहीं दिया, फॉर्म कर रहा है इवेंचुअली। आप देख सकते हैं एक बुलिश मूवमेंट आई, एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है। जो दोनों अपर रेजिस्टेंस और सपोर्ट की लाइन है वो दोनों कन्वर्ज कर रही है। कन्वर्ज करना क्या मतलब क्या होता है और इससे एक बेनिफिट क्या मिलता है कि जब कन्वर्ज होती है और इसके अंदर स्टॉक काम कर रहा होता है तो एक पॉइंट टॉप पे ऐसा आता है कि वो उस रेंज को ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देना ही होता है, उस रेंज से बाहर निकलना होता है। तो जिस साइड वो ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देता है, जिस साइड मूवमेंट देता है, वो शार्प मूवमेंट होती है। अब यहां पर मैं श्योर क्यों हूं कि ये अपर साइड में ब्रेकआउट देगा, because जो पहले का ट्रेंड है वो ऑलरेडी पॉजिटिव है, तो अगर कंसोलिडेट कर रहा है तो ब्रेकआउट भी अपसाइड ही होगा। ठीक है, तो अभी right now the stock is trading at 421 rupees. मुझे आप लोगों को टारगेट्स एंड स्टॉप लॉसेस बताने हैं। सो राइट now ये इसका करंट प्राइस है, ये मेरा स्टॉप लॉस है and this should be my target. अब ये मेरा टारगेट क्यों है? अभी मैंने आपको कुछ बताया था कि ये इसका हाई था, ये पर्टिकुलर इसका हाई था अभी का, बट इसके प्रीवियस स्विंग हाई जो था, जो लाइफ टाइम हाई था, वो एग्जैक्ट ये लेवल है जो कि है 500 रुपीज के आसपास का। सो मुझे लगता है अगर आप इस स्टॉक को बाय करते हैं तो मुझे लगता है कि 490 टू 500 रुपीज तक ये स्टॉक बहुत इजीली जा सकता है और आपको रिटर्न्स दे सकता है। तो स्टॉप लॉस इसका 1:2 का ही है। आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है 389 रुपीज का, टारगेट आपका 500 रुपीज का है, करंट प्राइस is 420 rupees का। स्टॉक को बाय करके डेफिनेटली आप लोग चल सकते हैं। Let's move to our third stock. हमारा थर्ड स्टॉक है लवेबल लिंजरी। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक पे मैंने ऐसा क्या देखा कि मुझे ये स्टॉक पसंद आया और मैंने सोचा आप लोगों को रिकमेंड करा जाए। यहाँ पर आप लोग कंफ्यूज हो गए होंगे, आप लोग सोच रहे होंगे कि सर आपने बताया अगर लाइफ टाइम हाई हो या एक साल पे, तो यार सर ये तो पूरा डाउन ट्रेंड ही दिख रहा है स्टॉक। तो गाइस ये है weekly time frame. Weekly time frame पे मैंने एक टॉप से लेके एक बॉट, मतलब सारे टॉप्स को कनेक्ट करके एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी। ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के बाद आप देख सकते हैं एक ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट आया था अराउंड मार्च पे और उसके बाद ये अपने ब्रेकआउट से ऑलमोस्ट 50 to 60% का रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है। ठीक है, अब यहां पर मुझे ये स्टॉक पसंद क्यों आया? फर्स्ट ऑफ ऑल अपने एग्जैक्ट बॉटम से जो कि इसने एक साल पहले बनाया था, वहां से कंटिन्यूसली ये higher highs and higher lows को फॉर्म कर रहा है और किस अच्छे तरीके से कर रहा है, let me show you. ऊपर जाता है, कंसोलिडेट करता है, एक शार्प ब्रेकआउट देता है, ऊपर जाता है, कंसोलिडेट करता है, एक शार्प ब्रेकआउट देता है, फिर ऊपर गया, कंसोलिडेट कर रहा है, अब एक शार्प ब्रेकआउट देने की दोबारा तैयारी कर रहा है। इसके अलावा एक रीजन और है, क्या है? अब आप देख रहे होंगे इस लेवल से देखिएगा, यहां से देखते आइएगा, ये एक फॉल आया, हल्का सा पुल बैक आया, अगेन एक फॉल आया, हल्का सा पुल बैक आया, फिर फॉल आया, कंटिन्यूसली आप लोग देख रहे हैं lower lows and lower highs form हो रहा है। अब इसने कितने बढ़िया तरीके से इनको तोड़ा है, अपने प्रीवियस सारे स्विंग हाइज को तोड़ते हुए ऊपर जा रहा है। इस स्टॉक को देखेगा, let me show you. ठीक है, आप यहां देख सकते हैं इस लेवल से इसने एक ब्रेकआउट दिया, ऊपर की तरफ किया, ये इसका स्विंग हाई था, यस और नो, इस स्विंग हाई को ब्रेकआउट दिया, एग्जैक्ट वहां पर पॉज लिया, सपोर्ट लिया और उसके बाद दोबारा ऊपर गया। इससे बाद का स्विंग हाई कौन सा है? ये वाला, इसका भी ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद अच्छी मूवमेंट दी, अब सपोर्ट ले रहा है और यहां से ऊपर जा रहा है। आपने देखा ना, यहां पर जब इसने ब्रेकआउट दिया बहुत बड़ी कैंडल थी, सेम यहां पर जो ब्रेकआउट दिया सेम कैंडल है, उसके बाद कंसोलिडेट करा और फिर एक ब्रेकआउट दिया। तो क्या हुआ यहां पर? सेम हुआ, यहां पर इसने इसका ब्रेकआउट दिया, कंसोलिडेट कर रहा है, अब दोबारा ऊपर जा सकता है। इसीलिए ये स्टॉक मैंने आप लोगों के लिए फाइंड करा है। अब बात करते हैं डेली टाइम फ्रेम पे कि ये स्टॉक कैसा लग रहा है और किस लेवल पे बाय कर सकते हैं with a target and a stop loss. So मैंने डेली चार्ट्स आपके सामने ओपन कर दिया है। क्लियरली आपको यहाँ पर पता है कि क्या चल रहा है। यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन है जहां पर मल्टीपल सपोर्ट्स लिए गए हैं, एक शार्प अपमूव, एक शार्प रैली आई, उसके बाद कंसोलिडेट कर रहा है। कंसोलिडेट करने के बाद it's also kind of forming a bullish pennant pattern. आप देख सकते हैं एक अपमूव, एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहे हैं जहां पर दोनों लाइन कन्वर्ज हो रही है और एक साइड का ब्रेकआउट आना तय है। तो ब्रेकआउट मुझे लग रहा है कि अपसाइड ही आएगा, ब्रेकडाउन आने के चांसेस बहुत कम है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर मैं वॉल्यूम्स आपको शो करता हूँ, वॉल्यूम्स थोड़ा सा मुझे थोड़ा और डीप जाना पड़ेगा, बट अगर आप वॉल्यूम्स चेक करेंगे, प्रीवियसली आप कहीं पर भी वॉल्यूम्स देख लीजिए, कहीं राइज नहीं करें, बट आज के trading सेशन के अंदर वॉल्यूम्स बहुत ज्यादा राइज करे हैं, आप क्लियरली यहां पर देख सकते हैं। लास्ट जो राइज करे थे वो मई में करे थे 2021 को, जब एक शार्प बुलिश अप मूव आई थी। उसके अलावा आज के trading सेशन पे करा है। तो I think ये स्टॉक बहुत अच्छा है, आप लोग इसे बाय करके चल सकते हैं। Let me tell you about the target as well as the stop loss. So ये है हमारा करंट लेवल। करंट लेवल है, ये हमारी एक बेस लाइन है जहां पर मल्टीपल सपोर्ट देखने को मिल रहा है। हो सकता है कि दोबारा सपोर्ट लेने आ जाए, तो क्या हम लोग इस लाइन पे अपना स्टॉप लॉस तो मेंटेन करेंगे नहीं, इससे थोड़ा सा नीचे करेंगे। सो I guess मैं ये स्टॉप लॉस अपना रख सकता हूं। सो 13 रुपीज का मेरा स्टॉप लॉस है एंड ये मेरा टारगेट है।
प्रीवियस हाई का। यस I know कि यहां से बहुत ऊपर जा सकता है, क्यों? क्योंकि पहले ये अप मूव करा, कंसोलिडेट करा, तो इस प्रीवियस हाई के भी बहुत ऊपर गया। बट हम लोग अभी आराम से इतना ही टारगेट रखते हैं कि 1:2 का, 1:2 का तो सिमिलर टारगेट है, बट जैसे ही आपका वो पहला आखिरी वाला टारगेट रीच कर जाए ना, जो हमारा मेन टारगेट है वो जैसे ही रीच कर जाए, आप लोग अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हो हायर साइड में, और उसके बाद जितना ऊपर जा रहा है उसे ऊपर जाने दे सकते हो, ठीक है। अदरवाइज आप लोग सेम टारगेट पे एग्जिट भी कर सकते हो। तो ये थी मेरे 3 स्टॉक्स जो मैं आप लोगों को रिकमेंड करना चाहता था। अगर इन फ्यूचर भी मुझे वीडियोस बनानी पड़ी ऐसी जो मैं रेगुलर बेसिस पे बनाऊंगा, अगर मुझे लगता है कि ये स्टॉक्स काम कर सकते हैं और अभी मार्केट चॉपी है, मुझे ऐसे कोई स्टॉक्स मिल नहीं रहे हैं, तो इन्हीं स्टॉक्स को मैं दोबारा रिकमेंड करूंगा। अदरवाइज मैं निफ्टी और बैंक निफ्टी की ही एनालिसिस करूंगा, ठीक है। अब बात करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी की प्लस ओपन इंटरेस्ट की कि मार्केट पे क्या डायनेमिक्स चेंज हुए हैं। सो मैंने निफ्टी का चार्ट्स आपके सामने ओपन कर दिया है। क्लियरली आपको मैंने ये 1 आवर का टाइम फ्रेम कल के वीडियो पे भी दिखाया था। मैंने आपको बताया था कि ये एक सबसे बढ़िया लेवल है शॉर्ट करने का। क्यों? जब तक इसके ऊपर ब्रेकआउट नहीं देता, इस लाइन को टेस्ट नहीं करता, तो इस लाइन का स्टॉप लॉस मेंटेन करके आप लोग मार्केट को शॉर्ट कर सकते हो। आज मार्केट ने आपको मोटिव तक दिया था, मैंने कहा था अगर मार्केट इस लेवल के आसपास आती है तो आपको सिर्फ 50-60 रुपए का रखना है और 1:5 का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देकर जाएगा। और क्या हुआ, 50 रुपए का अगर आप लोग स्टॉप लॉस रखते तो आपको 1:5 का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आज के दिन ही मार्केट ने दे दिया, ठीक है। हमारे पास तो ऑलरेडी होल्डिंग थी तो हम लोगों ने अच्छा प्रॉफिट अर्न करा है, ठीक है। हम लोगों ने आज भी एग्जिट नहीं करा, हम लोगों ने थोड़ा बहुत एग्जिट करा है। जिन लोगों ने मुझे बताया कि उन लोगों ने होल्ड करा हुआ है, थोड़े बहुत लोगों ने ऑलरेडी कल के trading सेशन के अंदर ही एग्जिट कर दिया था, ठीक है। अब करना क्या है, अब आप देख सकते हैं कि ये इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है, तो मुझे जो पर्सनली लगता है कि पॉज जो आ सकता है वो पॉज आ सकता है अराउंड इस साइड पे, ठीक है। तो मैं इस लाइन को हटा देता हूं आप लोगों के लिए, क्यों? क्योंकि हायर साइड में हम लोग क्या देख रहे हैं, जब इसका ब्रेकआउट देता है तभी इस लेवल तक जाता है। तो सपोर्ट में हम लोग देख रहे हैं जब इस लाइन का ब्रेकआउट देता है, ब्रेकडाउन देता है, तो ही नीचे जाता है, ठीक है। तो अब आप लोग देख सकते हैं आज के trading सेशन के अंदर हुआ क्या। ये एक ट्रेंड लाइन है, इसका ब्रेकडाउन दिया, एक शार्प फॉल आई है, उसके बाद कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा है। अब करना क्या है, अब एग्जैक्ट अगर ये कल के trading सेशन के अंदर 15,690 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है, आप ये मान के चलो अगर 15,690 के नीचे 15 मिनट की कैंडल क्लोज हो जाती है तो मार्केट एक शार्प फॉल ले सकती है और वहां पर भी हम लोगों को अच्छे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। अब शार्प फॉल की अगर मैं बात करूं, देखिए यार शार्प फॉल से पहले तो मुझे पता चल रहा है कि अगर ब्रेकडाउन देती भी है तो सबसे बढ़िया सपोर्ट जो देखने को मिल रहा है वो देखने को मिल रहा है 15,655 के आसपास, जो कि अभी पास है, अभी बिल्कुल पास है।
तो अगर आप लोग शॉर्ट करते भी हैं तो 40-50 रुपए तो आपको ये स्टॉक इजीली दे सकता है। अदर देन that मुझे जो फीलिंग आ रही है, जो मुझे ये स्टॉक दिखा रहा है ये पर्टिकुलर चार्ट्स, कि ये और भी नीचे जा सकता है और 100-150 पॉइंट की गिरावट अभी भी trading सेशन के अंदर दे सकता है। अब बात आएगी कि कल ये रिकवर करना स्टार्ट करा, तो उसके लिए एक बार चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर मैं आपको दिखाता हूं, ये क्लियर फॉल आई। अब यहां पर it created a double bottom. अब यहां इसने डबल बॉटम क्रिएट करा है तो हो सकता है एक रिकवरी आ जाए। अगर रिकवरी आती है तो वहां पर हमें कोई ट्रेड नहीं लेना, हमें हायर साइड में शॉर्ट करने की सलाह सोचनी है, हमें लोअर साइड में शॉर्ट करने की सलाह सोचनी है। रेंज में हमें कुछ नहीं करना। अगर ये ऊपर जाना स्टार्ट करता है कोई बात नहीं, छोड़ दो इसे। हमें एक परफेक्ट लेवल ढूंढना है जहां पर हम शॉर्ट कर सकते हैं। परफेक्ट लेवल क्या है? 15,830 के आसपास, 15,800 से 830 के आसपास आपको कोई भी एक रिवर्सल साइन दिखे ना, उसी टाइम शॉर्ट कर देना है आपको। स्टॉप लॉस आपका क्या है? 100 पॉइंट्स ऊपर, जो ऑलरेडी मैंने बता रखा है। ये मेरे लिए तो स्टॉप लॉस सिर्फ 45 रुपीस ऊपर था, बट आप लोगों के लिए अगर आप पहली बार शॉर्ट कर रहे हो इधर साइड तो आप लोगों के लिए 100 पॉइंट्स होगा। मेरे टारगेट्स हैं लोअर साइड में और नीचे, बट अगर ये जो डबल बॉटम है अगर ये ब्रेक हो जाता है, 15 मिनट की कैंडल क्लोज कर जाती है, शॉर्ट कर सकते हो आप लोग तुरंत। ये और ये लेवल्स आपको इजीली देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। सो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन करा है 1 our time frame, जो मैंने आप लोगों को कल दिखाया था। एंड क्लियरली यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये भी एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है। अब यहां पर इसने एक पैटर्न का ब्रेकडाउन दिया है, एक बियरिश पैटर्न का ब्रेकडाउन दिया, एंड I think जो इसके टारगेट्स हैं वो बहुत ज्यादा नीचे हो सकते हैं। Let me show you. मैंने अभी आप लोगों को दो स्टॉक्स रिकमेंड करे। दो स्टॉक्स में मैंने आप लोगों को कॉमन पैटर्न क्या बताया, पेनेंट पैटर्न बताना है, bullish pennant pattern. Same goes with here. यहां पर एक बियरिश पेनेंट पैटर्न बना है। क्यों? एक डाउन ट्रेंड, उसके बाद एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा, दोनों कन्वर्ज लाइन है, ब्रेकडाउन नीचे की तरफ दिया। क्यों दिया ब्रेकडाउन नीचे की तरफ? Because पहले से ही डाउन ट्रेंड के अंदर था। एक बहुत बड़ी कैंडल के साथ ब्रेकडाउन दिया। अब यहां पर हायर चांसेस हैं कि ये और नीचे जा सकता है। सो राइट now जो इसका करंट प्राइस है that is 34,800 rupees का। शॉर्ट आप लोग कब कर सकते हो? अगर 15 मिनट की कैंडल 34,740 के नीचे क्लोज करती है। जैसे ही 34,740 के नीचे ये क्लोज करती है 15 मिनट की कैंडल, बैंक निफ्टी और तेजी से नीचे जा सकता है और 250 से 300 पॉइंट की गिरावट बहुत इजीली दे सकता है। मिनिमम टारगेट बता रहा हूं 34,400 रुपीस का मिनिमम टारगेट। उसके नीचे मुझे लगता है 34,000 भी दिखा सकता है, जो मैंने आप लोगों को कल बताया था ओपन इंटरेस्ट के थ्रू। I hope आप लोगों को रिमेंबर होगा। तो हमारी तो ये बात हो गई चार्ट्स के through. Let's move to an open interest analysis और चेक करते हैं।
सो ओपन इंटरेस्ट मैंने आप लोगों के सामने ओपन कर दिया है। क्लियरली यहाँ पर आप लोगों को एक चीज तो आराम से विजिबल है और आप लोगों को अब तक तो समझ में आ गया होगा। क्लियरली आप देख सकते हैं ये एक नेकलाइन है, इस नेकलाइन के ऊपर आप देख रहे हैं सबसे ज्यादा जो बार्स बने हुए हैं वो रेड बार्स बने हुए हैं। रेड बार्स हमें क्या बताते हैं, एक बियरिश, और नेकलाइन के नीचे ग्रीन बार्स हैं जो हमें बताते हैं कि जिन लोगों ने बाइंग पोजीशन ले रखी थी वो लोग वहां से एग्जिट कर गए और उन लोगों ने शॉर्ट पोजीशंस बनाना स्टार्ट कर दिया। थोड़ा सा नीचे चले तो कॉल और पुट चेंज देखेंगे, पुट चेंज है -2.5 मिलियन। इसका मतलब क्या है, जितने भी सपोर्ट्स थे हमारे, जितने भी निफ्टी के अंदर सपोर्ट बने हुए थे वो सारे सपोर्ट से लोग निकलना स्टार्ट करें। अब सपोर्ट से निकलना स्टार्ट कैसे करेंगे अगर पुट राइटिंग हो रखी है? जिन लोगों ने पुट शॉर्ट कर रखे थे बेस क्रिएट करने के लिए, वो लोगों ने सबने पोजीशन एग्जिट करी, और जब पुट को कोई शॉर्ट करता है तो एग्जिट करने के लिए पुट को बाय करना पड़ता है। तो बहुत ज्यादातर लोगों ने पुट पे क्वांटिटीज भी इंक्रीज करी है। Other than that heavy call selling भी हुई है। तो हमें एक चीज तो ये बता रही है कि 15,800 और 850 के ऊपर मार्केट नहीं जाने वाली और क्लोजिंग नहीं देने वाली। सो आपको करना क्या है, कर अगर मार्केट हल्की सी भी ऊपर देखे 15,800 के आसपास एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाओ 15,900 का एंड शॉर्ट कर दो मार्केट को इस जुलाई एक्सपायरी के लिए। मुझे लगता है अच्छे टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं बैंक निफ्टी की। सो बैंक निफ्टी में हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग है हायर साइड में, बट एक ग्रीन बार है जो मुझे बता रहा है कि सपोर्ट का काम कर सकता है, जो कि 34,500 रुपीस का है। मैंने आपको शॉर्ट करने के लिए कब बोला, करंट प्राइस है 34,800 रुपीस का, शॉर्ट करने के लिए बोला है 34,740 के नीचे। मुझे लगता है कि 250 पॉइंट्स भी अगर आप लोग लोगे तो भी ठीक है, अगर आप लोग 34,500 तक भी लेते हो तो भी वो ठीक है। मैंने 34,400 का टारगेट बोला according to technical analysis, but यहां पर भी आप लोग एक शॉर्ट पोजीशन बना सकते हो, खुद आप चेक कर सकते हो। कॉल चेंज 5 मिलियन है और पुट चेंज 0.5 मिलियन है। बहुत ज्यादा ही मेजर चेंज है और बहुत ज्यादा ही मेजर डिफरेंस है। मुझे लगता है कि यहां पर आप लोगों को शॉर्ट साइड में ही प्रॉफिट मिलेगा। तो कोई भी upside is a very good opportunity to short the market. I hope आप लोग मेरा पॉइंट समझ गए होंगे। So thank you so much guys. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई, अगर आप लोगों को हमारा चैनल पसंद आया, मैंने बहुत डेडिकेटेड के साथ, बहुत नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन के साथ आप लोगों को सारी नॉलेज प्रोवाइड करवाई है। सो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए हमारे वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ जो ये वीडियोस या स्टॉक मार्केट को फॉलो करते हैं, और please subscribe this channel. Let's aim कि नेक्स्ट मंथ तक हम लोग 1 लाख सब्सक्राइबर्स को क्रॉस कर पाए और हम लोग एक सिल्वर बटन को पा पाए। Thank you guys, have a good day, bye bye.